वारणासी में ग्यानवापी मंदर के पैरोकार सोहनलाल आर्या को सर्तन से जुदा करने वाली धमकी दी गए है ये फोन पाकिस्तान के नमबर से आया था पाकिस्तान से पुना धमकी के करम में एक पुना धमकी आई है सुना अपने ये हैं सोहनलाल आरे जो ग्यानवापी मंदर के पैरोकार भी है आरोप है कि इन्हें जान से मानने की धमकी बार बार दी जा रही है ये देखिए कहा जा रहा है कि ये वही पाकिस्तान का नंबर है जिससे कनहिया की तरह सर तन से जुदा करने की चेतावनी दी गई पाकिस्तान के नंबर से एक कॉल 19 जुलाई को आई थी जिसके बाद अब इस मामले में केस दर्श करवा दिया गया है हमारी मार्नियों सुवाजी जो है पत्रक त्यार कर रहे हैं जिलादीकारी कमिस्नर साहब कह जाएंगे वो लोग समय हमको दिये हैं सुहनल आरे का दावा है कि इससे पहले भी कई बार उन्हें ग्यान वापी केस से हटनी की धमकी दी जा चुकी है तो एक तरफ पाकिस्तान से धमकी भरा फोन कॉल आने का ये मामला और दूसरी तरफ बॉर्डर पर पाकिस्तान की नापाक साज़िशों को सेना के जवानों ने नाकाम कर दिया है जमू में पाकिस्तानी आतंकवादी को मार गिराए गया और वहीं अटारी में ड्राइफरूट के ट्रक से संदेग्ध बॉक्स बरामत कर लिया गया जमू में भारत पाकिस्तान अंतराश्टी सीमा पर पुलिस ने पाकिस्तान की नापाक साज़िशों को नाकाम कर दिया है बताया गया कि ड्रोन की मदद से पाकिस्तान से हथ्यारों के एक बड़ी खेप भेजी गई थी जिनकी बरामदगी करवाने गए एक पाकिस्तानी आतंकी ने पुलिस टीम पर हमला कर दिया जिसमें पुलिस का एक जवान खायल हो गया जबकि पाकिस्तानी आतंकी को मारा गया बताया गया कि मारे गए आतंकी का नाम अली हुसैन उर्फ कासिम उर्फ जहांगीर है ये लश्करे तईबा और अलबद्र के लिए काम करता था इधर अटारी बॉर्डर पर भी पाकिस्तान से आये ड्राइफ रूट के ट्रक से संदिक्द बॉक्स मिला ये बॉक्स ट्रक की चेसिस से चुमबक के साथ चिपकाया हुआ था जिसके बाद इसे बीए सेप की मदद से विश्पोर्ट कर नेस्ट कर दिया गया फिलहाल ये साथ नहीं हो पाया है कि बॉक्स के अंदर से निकला पदाथ आर डी एक्स था या फिर कोई और पदाथ बॉक्स और पाउडर को जाज के लिए भेज दिया गया है जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर धाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहू पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे